हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ झटपट से बनने वाली soya biryani. इसे बनाने के लिए मैंने एक कप लंबे वाले बासमती चावल लिया है। इसे दो से तीन बार पानी से अच्छे से धो लेंगे और इसे 30 मिनट के लिए पानी में भिगो कर रख देंगे। अब कढ़ाई में दो बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे और साथ में डालेंगे एक चम्मच घी। घी से बिरयानी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो घी को स्किप बिल्कुल भी नहीं करिएगा। फ़ोरन में डालेंगे एक बड़ा चम्मच जीरा, दो हरी इलायची, एक काली इलायची, तीन लौंग, सात आठ काली मिर्च। जीरा जब चटक जाए तो प्याज को डाल देंगे। मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ का प्याज लिया है। प्याज को गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज फ्राई हो गया है। अब इनमें एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे और लो फ्लेम पे दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। दो मिनट के बाद इनमें सूखे मसाले डालेंगे। सूखे मसालों में मैंने लिया है एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, एक छोटा चम्मच बिरयानी मसाला। बिरयानी मसाला नहीं है तो आप गरम मसाला एक चम्मच कर लीजिएगा। लो फ्लेम पे मसालों को दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। मसाला फ्राई हो गया है। अब इनमें रफली चॉप किया हुआ दो टमाटर डालेंगे और साथ में थोड़ा नमक डाल देंगे ताकि टमाटर अच्छे से पक सके। टमाटर फ्राई हो गया है। अब इनमें सब्जियों को डाल देंगे। मैंने यहाँ पर एक गाजर को बड़े टुकड़ों में काट कर लिया है। एक बड़े साइज़ का आलू इसे भी बड़े टुकड़ों में काट लिया है और एक कप सोयाबीन बड़ी को आधा घंटा के लिए गर्म पानी में भिगो दी थी। सोयाबीन से पानी को अच्छे से निचोड़ कर लिया है। इसी के साथ दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई और थोड़ी सी कटी हुई अदरक को डाला है। इन्हें अच्छे से मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। सब्जियों को फ्राई करते हुए तकरीबन तीन मिनट हो गया है। अब इनमें सब्जियों के हिसाब से नमक डाल देंगे और चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। अब फिर से इन्हें लो टू मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक फ्राई कर लेंगे।
सब्जियों को फ्राई करते हुए चार मिनट हो गया है। अब इनमें एक कप दही डाल देंगे और दही को भी सब्जियों के साथ दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। फ्राई करते टाइम ही हम इनमें डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्जियां अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इनके ऊपर चावल को फैला देंगे। चावल का पानी मैंने निकाल दिया है। चावल को सब्जियों के ऊपर अच्छे से फैला दिया है। अब इनके ऊपर कटी हुई धनिया और पुदीना का पत्ता को फैला देंगे और चावल के हिसाब से नमक डाल देंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, सब्जियों में हमने पहले से ही नमक डाल दिया है, तो नमक आप चावल के हिसाब से ही ऐड करें। चावल के ऊपर दो चम्मच घी डाल देंगे। अब यहाँ पर दो कप पानी डाल देंगे। हमने एक कप चावल लिया था, उसी कप से दो कप पानी लेंगे। अब इनके ऊपर दो चम्मच नींबू का रस डाल देंगे। अब इन्हें ढक्कन लगाकर 10 से 12 मिनट के लिए पका लेंगे। शुरू में गैस का फ्लेम हाई रखेंगे लगभग दो मिनट के लिए। इसके बाद गैस का फ्लेम लो कर देंगे जब तक चावल अच्छे से पक न जाए। फ्रेंड्स, यह बिरयानी बहुत ही टेस्टी बनती है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। तो मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ।